गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे एवं सुरक्षित होंगे। आज मैं क्लास तीन के विद्यार्थियों के लिए पाठ चार लेकर आई हूँ, जो कि एक कविता है, जिसका शीर्षक है समय का मोल। यह कविता मैं जूम क्लास में भी आपको पढ़ा चुकी हूँ, पर आज मैं वीडियो भी दे दे रही हूँ ताकि आपको अभ्यास लिखने में कोई दिक्कत ना हो। तो आइए शुरू करते हैं पाठ चार, समय का मोल। समय का मोल। मिले फूल से फूल तो गुलदस्ता बन जाता है, ईंट से ईंट जुड़े तो देखो सुंदर घर बन जाता है। छोटी छोटी जल की बूंदें सागर बन लहराती है, मिट्टी के कण कण से ही यह पृथ्वी बन जाती है। पल पल छोटा लगता है पर इससे युग बन जाता है, पल पल का जो मोल समझता बुद्धिमान कहलाता है। इस कविता से हमें यह संदेश मिलती है कि हमें समय के महत्व को पहचानना होगा और छोटी-छोटी चीज़ों को भी पहचानना होगा, उनके महत्व को भी समझना होगा, क्योंकि छोटी-छोटी वस्तुओं के मिलने से ही एक बड़ी वस्तु बनती है। इसलिए छोटी-छोटी चीज़ों का मोल भी समझना होगा। तो आइए अब हम अभ्यास देखते हैं। अभ्यास में सबसे पहले दिया है शब्दार्थ। इस शब्दार्थ को आप कॉपी में लिख लेंगे। पहला है सागर, जिसका अर्थ है समुद्र, कनकन, छोटे से छोटा टुकड़ा, पल पल, क्षण या समय का छोटा हिस्सा, युग, बहुत लंबा समय, मोल, मूल्य या कीमत, बुद्धिमान, जिसमें बहुत बुद्धि हो अथवा होशियार। यह आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए। उसके बाद अगले अभ्यास में आइए। सही उत्तर पर निशान लगाओ। ईंटों से बनते हैं, सही उत्तर क्या है? घर। तो आप घर पे निशान लगाएँगे। बूंदों से बनते हैं सागर, सागर पर सही का निशान लगाएँगे। कनकन मिट्टी से बनती है पृथ्वी, पृथ्वी पर सही का निशान लगाएँगे। इस कविता के लिए सबसे सही नाम होगा समय का महत्व, तो आप समय का महत्व पर निशान लगाएँगे। इस कविता से हमें क्या सीख मिलती है? समय अनमोल होता है। इस कविता से हमें यह सीख मिलती है कि समय अनमोल होता है। आप समय अनमोल होता है पर निशान लगाएँगे। उसके बाद अगले अभ्यास में आइए, भाषा से।
यहाँ पे कुछ शब्द दिए हुए हैं, हमें वह शब्द लिखना है जिनके ये समानार्थक शब्द हैं। ये शब्द किसके समानार्थक हैं लिखो। पुष्प और सुमन फूल के समानार्थक शब्द हैं। मकान और आवास घर के, पानी और नीर जल के, समुद्र और जलधि सागर के, धरा और धरती पृथ्वी के, मूल्य और कीमत मोल के। अब अगले अभ्यास में आइए। अनेकार्थी शब्दों से वाक्य बनाओ। यहाँ कुछ शब्द दिए हुए हैं जिनके दो अर्थ निकलते हैं। जिन शब्दों से एक या एक से अधिक अर्थ निकलता हो उसे हम क्या कहते हैं? अनेकार्थी शब्द। उनसे यहाँ पे कुछ शब्द दिए हैं, हमें उनसे वाक्य बनाना है जिनसे कि अलग-अलग अर्थ निकलता हो। सबसे पहला है फूल। फूल से दो अलग-अलग अर्थ क्या है? एक पुष्प और दूसरा फूलना। फूलना एक क्रिया है। तो पहला वाक्य है, बाग में फूल खिले हैं। भागते भागते रोहन की सांस फूल गई। तो आपने देखा ना कि दोनों वाक्य में फूल ही है पर दोनों का अलग-अलग अर्थ है। उसके बाद आइए पर। पर से एक अर्थ निकलता है परंतु और दूसरा पंख। तो वाक्य हम क्या लिखेंगे? सीता खेलना चाहती थी पर वह खेलना पाई। दूसरा, तितलियों के पर बहुत सुंदर होते हैं। उसके बाद आइए जल। जल से दो अलग-अलग अर्थ है, पानी और जलना। जलना भी एक क्रिया है। हम अलग-अलग वाक्य लिखेंगे। पहला, जल ही जीवन है। उसके बाद पटाखा जलाते समय राम का हाथ जल गया। तो आपने देखा ना कि हर एक शब्द का अलग-अलग अर्थ है और वाक्य में अलग-अलग तरीके से प्रयोग हुआ है। उसके बाद आइए हम अगले अभ्यास की ओर जाते हैं। वचन बदले। वचन बदले एक व, जब जहाँ पे मतलब एक वचन मतलब एक वस्तु या एक व्यक्ति, और जहाँ एक से अधिक वस्तुओं का ज्ञान होता है उसे हम बहुवचन कहते हैं। तो हम इन शब्दों के वचन बदलेंगे, एक वचन से हम इन्हें बहुवचन में करेंगे। ईंट का ईंटे, बूंद का बूंदे, कांटा का कांटे। तो आप देख रहे होंगे ईंट का ईंटे लिखते समय हम एक ही मात्रा का साथ एक बिंदु भी लगाते हैं। बूंद में बूंदे लिखते समय एक ही मात्रा के साथ एक बिंदी भी लगाते हैं, पर कांटा में नहीं लगाए। क्यों? क्योंकि जहाँ पे अंतिम में आ की मात्रा ना आता हो, अंतिम वर्ण के साथ आ की मात्रा ना मिली हो, वहाँ पे हम ए के साथ बूंद बिंदी भी लगाते हैं। पर कांटा में टा के साथ आ का मात्रा भी लगा हुआ है, इसलिए कांटे लिखेंगे तो यहाँ पे बिंदी नहीं लगेगी। बिंदु हम उन्हीं शब्दों में लगाते हैं, उन्हीं वर्ण के साथ लगाते हैं जिनके अंत में आ की मात्रा ना दी हुई हो। गुलदस्ता का गुलदस्ते, गुलदस्ता में ता के साथ आ की मात्रा आया है तो सिर्फ़ हम गुलदस्ते ही लिखेंगे, बिंदी नहीं लगाएँगे। पेंसिल में पेंसिलें, ले के साथ एक ही मात्रा के साथ एक बिंदु भी लगा हुआ है। पत्ता में पत्ते, पत्ता से पत्ता का वचन बदल, बहुवचन क्या होगा? पत्ते। उसके बाद आइए संयुक्त व्यंजन से तीन तीन शब्द लिखो। यहाँ कुछ संयुक्त व्यंजन दिया हुआ है, उनसे हमें तीन तीन शब्द लिखना है। आधा स और ता तो क्या गुलदस्ता, रास्ता, पुस्तक। आधा ट ट के नीचे हलंत और ट, पट्टी, मिट्टी, छुट्टी। The the के नीचे हलंत, ध तो प्रसिद्ध, बुद्धि, शुद्ध। हो गया? समझ में आ गया सभी को? इसे आप कॉपी में अच्छे से लिख लेंगे और आपको तो पता ही है कि हम कविता से ना ही मौखिक करते हैं, ना ही लिखित करते हैं और ना ही कविता से वर्तनी आता है। तो अब बाकी का कविता पहले लिख लेंगे, फिर शब्दार्थ लिखेंगे, उसके बाद बाकी का अभ्यास लिख लेंगे। आज के लिए ही इतना। मैं पाठ को यहीं शेष करती हूँ। धन्यवाद।